हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Vivo Y72 Android मॉइल फोन में आप जो फिंगर प्रिंट लॉक कैसे सेट कर सकते हैं अपने मॉइल फोन पे ठीक है और यह फिंगर प्रिंट लॉक सेट होने के बाद आपके फोन की सेटिंग कैसे क करना है आप अब हैसे पेज किसी भी हाथ की एक उंगली को आपको उठाओ तrica तो इसACनिंग यहाँ पर शुरू हो जाएगी ठीक है तो जब तक आपके fingerprint यहाँ पर scanning complete नहीं हो जाती है तब तक आपको only को उठा उठा के इस तरीके से touch करते रहना तो यहाँ पर देखे कुछी seconds में process complete हो जाता है तो यहाँ पर यह process complete होने वाला भी हो गया अब यहाँ पर आपको नीचे done का option select करना है यहाँ पर आपका fingerprint का page आएगा इसमें आपको fingerprint 1 यहाँ पर नीचे लिखा हो दिखाई देगा इस तरीके से आपका fingerprint lock set हो जाता है आपके phone पे अब यह fingerprint lock set होने के बाद कैसे काम करता है मैं आपको बताता हूँ जब भी आपके phone की screen off होगी तो आपको सबसे नीचे fingerprint का icon दिखाई देगा इस पर आपको touch करना है ठीके तो आपका phone unlock हो जाएगा आपको उसी उंगले को touch करना है जो आपने scanning के लिए touch करी दी ठीके तो यह setting ऐसे काम करते है fingerprint lock set करने के बाद अब मैं आपको इस setting को fingerprint की setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है setting page में आपको सबसे उपर इस search icon select करना है और यहाँ पर आपको search bar में fingerprint आपको type करना है इससे क्या होता आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका में बता दिया इस setting को ढूंडने का